तन पर भगवा, माथे पर तिलक, सनातन को लेकर ऐसी दहार कि सो कॉल्ड सेकुलर नेताओं के रॉंग्टे खड़े हो जाएं सोला सो किलोमीटर दूर एक सच्चे सनातनी ने अपने धर्म के लिए ऐसी हुंकार भरी, मूँ में दही जमाई दिल्ली वाले नेताओं को भी शर्मा गई हिंदुत्व के नाम पर वोट मांगते नेताओं को साउत के योगी से कुछ सीखना चाहिए समझना चाहिए कि जब उसी हिंदुत्व को कोई गाली दे तो कैसे दहाडना है, कैसे चीखना है और कैसे चिलाना है सामने वाले को बताना है कि वी आर अन अपोलोजिटिकली सनातनी बिल्कुल वैसे ही जैसे पवन कल्यान ने ललकारा I'm an unapologetic, sanatani, Hindu I'm an unapologetic, sanatani, Hindu If I have to lose everything, including my life and my political position as DPDCM and this political power आपने कई बार सुना होगा लेकिन ये वाला बिलकुल अलग है सनातन के लिए ये हुंकार भी उस जगह से उठी जहां पर अक्सर इसके उन्मूलन को लेकर बाते होती है सोला सो किलोमीटर दूर पवन कल्यान कटर सनातनी है ये बात तो सबको पता थी लेकिन सनातन विरोधियों के गड़ में भगवा पहन कर वो उन राहुल गांधी को ललकार देंगे जिनोंने राम मंदिर को नाच गाने वाला इवेंट बताय था ये किसी ने नहीं सोचा था पवन कल्यान की ये दहार यकीन मानिये मिसाल है उननेताओं के लिए जो सेकुलिरिजम का चोला ओड़कर बैठ जाते हैं फिर चाहे कोई हिंदूों को कोसता रहे बहन बेटी की इज़त लूटता रहे हिंदूों के देवी देवताओं को गाली देता रहे किसे क्या फर्क पड़ता है फर्क तब पड़ता है जब चुनावाता है राहुल ने लाखो करोडों हिंदूों की आस्था के साथ खिलवार करते हुए राम मंदिर के उधगाटन को नाच गाने का इवेंट बता दिया लेकिन किसी के मुझ से एक शब्द नहीं निकला कि जवाब दिया जाए हाँ योगी ने जरूर राहुल का बकल उतारा लेकिन फिर जो रियाक्शन आया वो आया 1600 किलोमीटर दूर बैठे पवन कल्यान की तरफ से पवन कल्यान ने सीधे चेतावनी देते हुए कह दिया कि भगवान राम का अपमान भूल कर भी मत करना वाँ आणाटने थिधूष ती मिनठ युड़िकर लिदी युड़िकर बीना प्रफिश्यों वोगवाँ वाँ दियां वोगवाँ तो रिच्वाँ पल्टनी आणे प मुड़िकर सृट्रामर ने का अउंटक अन्यस्सराइड भाईज हुए ठीलिभावाँ वैसे ये कोई पहली बार नहीं ही जब पवन कल्यान सनातन को लेकर अपनी आवाज बुलंद करते हुए नजर आए हो या फिर सनातन विरोधियों के बयानों का सर्वनाश किया हो बलकी इससे पहले जब तिरुपती मंदिर के प्रसाद में चर्वी की खबर आई तो उससे आहत होकर 11 दिन के उपवास का एलान भी साउत के इसी नेता की तरफ से हुआ था यही नहीं साड़े 3000 सीडियां चड़कर वो तिरुपती मंदिर भी गए थे खेर इस बार जब सनातन पर बोलने का मौका आया तो लाखों हिंदू के सामने राहूल गांधी जैसे नेताओं को जाती वाला पार्ट भी पढ़ा डाला आश्या ड्राथ मौका विए इस बार गाला पड़ कर दो सिर्ट रॉड़क्ति नेस उड़ कि अधकर देश्या भोड़कर विच्ग को टूए बाग्ट रख एब बेगए बखिए खेरा बिवादी अवर्ड कि अवर्या ड्वर्य ने डिव तक्यार्व प्रणी में क्या था I prefer speaking truth In words of रास्त्र कभी रामधारी सिंग देने का Let me tell you जो सत्य जान कर बीन सच्छ के हता है या किसी नोब के विवश्ट मूख रहता है उस पुटियो राज संद्री का धायली का धिक है या मूख सच्छ का सच्छ हन्ता कम नहीं वजिख है पायर ब्रांट पवन कर लियान ने तो इसी मंच से ये भी एलान कर दिया कि सेकुलिरिजम सिर्फ एक तरफा नहीं हो सकता बलकि ये दोनों तरफ से होना चाहिए दख्षिन भारत से उठी इस ललकार ने एक बात तो साफ कर दी कि ये आवाज सनातन विरोधियों के सीने पर साप की तरह लोटेगी भी और चुबेगी भी बेरहाल पवन कल्यान के इस फायर अंदास को लेकर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दे और साथी साथ बताएं कि क्या आपके हिसाब से अब हिंदी पट्टी के नेताओं को भी ऐसे ही फ्रंट फूट पर आकर अपने धर्म के लिए नहीं बोलना चाहिए तरह प्राइं है ईब की अपोलिक सर्फालतनी, हींद। अवंगु अपोलिक सर्फालतनी, हींद। कर दो ISOम, अर Inspet ChristianITY, I respect Sikhism, I respect Buddhism, and all the other dharmas. But, I am an unapologetic Salatani Hindu. Let me be very clear to you guys. And, I will also safeguard, I am conveying this to the so-called secularists, who ridicule my Sanatana Dharma, let me tell you today, and I will safeguard my Sanatana Dharma with my life, if it gets attacked, trivialized, and abused, if I have to lose everything, including my life, and my political position as DPDCF, and this political power, I am ready to let it go. This is an oath I have taken in my life when I was at the age of 21, in the same Tirupati, when I was looking at the foothills of Lord Balaji, looking at the caption, looking at the shloka, dharmo rakshita rakshita ha, dharmani rakshita dharmo ni rakshita, with the honourable opposition leader, Sri Rahul Gandhi says, I don't care what ceremony, when he compares to it as a Nachi Gang Sabha, none of the Sanatana Hindus should not get hurt. You have to be happy about it. And you want the words of all the Sanatana Hindus to get into the power, to be a political leader, to be in the opposition. And you want all the words of Sanatana Hindus, but you don't respect Lord Rama. You might hate Modi. You might hate us. But don't you guys dare to talk about Lord Sri Rama. This is a classic case of justice.